अस्सलाम वालेकुम my dear student. तो आज हम बात करेंगे साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स की, ठीक है, जो कि चैप्टर नंबर फिफ्टीन है ऑब्स tenteachers का, ठीक है। बेसिकली जो साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स होते हैं ये बाइपोलर या फिर सीवियर डिप्रेसिव इलनेस वगैरह है, इनका रिस्क जो है वो ज़्यादा हो जाता है पोस्टपार्टम पीरियड में, ठीक है। पोस्टपार्टम पार्टम का जो ड्यूरेशन है उसमें इनका क्या है रिस्क रिस्क जो है वो ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। और अगर कोई वुमेन है इसमें प्रीवियस कोई मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स थे उन वो जो है वो ज़्यादा हाई रिस्क पे होती हैं, ठीक है। अगर प्रीवियस मेंटल हेल्थ इश्यूज़ पहले से हैं वुमेन को, ठीक है, तो वो क्या है इन उसमें रिस्क जो है वो ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, इसके साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स का। इसमें क्या है, इसको ट्रीट करने के लिए क्या है कि एंटीपार्टम और पोस्टपार्टम पीरियड में क्या है उनकी बहुत ज़्यादा ख्याल उन केयर की जाए, ठीक है। एंटीपार्टम में, एंटीपार्टम मीन्स के डिलीवरी से पहले, और क्या है पोस्टपार्टम पीरियड में डिलीवरी के बाद वाले पीरियड में उनकी बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत होती है, क्योंकि जो साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स होते हैं ये एंटीपार्टम पीरियड में और पोस्टपार्टम पीरियड में ये इनका रिस्क ज़्यादा हो जाता है। तो इसके लिए क्या होता है कि मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच चाहिए होती है, ठीक है, इनको मैनेज करने के लिए क्या है मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच रिक्वायर है, ठीक है। ये किस लिए ज़रूरी है, ताकि ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं केयर को, बेहतर बना सके केयर को, ठीक है, ऑप्टिमाइज़ कर सके केयर को, ठीक है, लिमिट करे मॉर्बिडिटी को, मीन्स के प्रॉब्लम्स ना हों, कोई डिजीज़ वगैरह ना हो, उनको लिमिट कर सके, ठीक है। और इसके अलावा क्या है कि वो प्रिवेंट करे ट्रेजिक केसेस, सुसाइड वगैरह के जो केसेस हैं उनको प्रिवेंट कर सके, प्रिवेंट कर सके सुसाइड अटैम्प्ट्स को, ठीक है, सुसाइडल अटैम्प्ट्स को प्रिवेंट कर सके, क्योंकि जो साइकेट्रिक इश्यूज़ वगैरह होते हैं उसमें सुसाइड का जो रिस्क है वो ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए अगर हम बात कर लें पैथोफिजियोलॉजी की, पोस्टपार्टम पीरियड में ये डिप्रेसिव इलनेस वगैरह और ये सब साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स किस वजह से होते हैं, अगर हम बात करें इसकी पैथोफिजियोलॉजी की, ठीक है, तो इसमें मतलब ये किस वजह से हो रहे होते हैं, तो बेसिकली ये हार्मोनल इश्यूज़ की वजह से हो रहे होते हैं। पोस्टपार्टम पीरियड में क्या होता है कि चेंजेस हो जाती हैं इन कॉर्टिसोल में, ठीक है, कॉर्टिसोल के लेवल्स में, ऑक्सीटोसिन है, एंडोर्फिन्स वगैरह हैं, ऑक्सीटोसिन, एंडोर्फिन्स, एस्ट्रोजन और क्या है प्रोजेस्ट्रॉन। तो ये जो हार्मोनल के चेंजेस हैं इनकी वजह से क्या है कि साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स होते हैं। पोस्टपार्टम पीरियड में क्या होता है कि एस्ट्रोजन का लेवल जब कम होता है, डिक्रीज हो जाते हैं एस्ट्रोजन के लेवल्स, तो वो क्या करते हैं हाइपर सेंसिटिव कर देते हैं डोपामाइन के रिसेप्टर्स को। क्या करते हैं, हाइपर सेंसिटिव कर देते हैं डोपामाइन के रिसेप्टर्स को, ठीक है, डोपामाइन के रिसेप्टर्स को। तो जब वो डोपामाइन के रिसेप्टर्स जो हैं वो हाइपर सेंसिटिव होते हैं तो इससे क्या होता है कि जो मूड डिस्टर्बेंस है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, सीवियर मूड डिस्टर्बेंस होती है, severe mood disturbance, mood disturbance, ठीक है। इसी तरह क्या है कि प्रोजेस्ट्रॉन का, प्रोजेस्ट्रॉन की वजह से भी क्या है कि साइकेट्रिक इलनेस वगैरह होती है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं डिप्रेशन की। डिप्रेशन बेसिकली क्या है, किस वजह से हो रहा है, ये एक करेक्टरिस्टिक फीचर है, इसकी वजह से किस वजह से हो रही है, हाइपोथायराइडिज्म की वजह से, ठीक है। हाइपोथायराइडिज्म मीन्स के थायराइड हार्मोन जो है उनके लेवल जब कम हो जाते हैं तो इसकी वजह से क्या होता है, डिप्रेशन होता है, ठीक है। और ये किस वजह से होते हैं कि जब पोस्टपार्टम थायराइडाइटिस होता है, पोस्टपार्टम थायराइडाइटिस, ठीक है। मीन्स कि जब इन्फ्लेमेशन हो जाती है थायराइड ग्लैंड की तो उसकी वजह से क्या होता है कि हाइपोथायराइडिज्म होता है, और हाइपोथायराइडिज्म से क्या होता है, डिप्रेशन होता है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि नॉर्मल इमोशनल और साइकोलॉजिकल चेंजेस कौन कौन सी होती हैं प्रेगनेंसी में, ठीक है। Normal emotional and psychological, emotional and psychological changes कौन सी हो रही होती हैं during pregnancy, changes during pregnancy, ठीक है। इसमें सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पोस्ट नेटल पिंक्स की, ठीक है। पोस्ट नेटल पिंक क्या होते हैं, पोस्ट नेटल पिंक्स ये बेसिकली इसका जो टाइम है ये डिलीवरी के बाद 24 आवर्स से लेके 48 आवर्स के दरमियान होते हैं, ठीक है। फोर्टी ट्वेंटी फोर से 48 आवर्स के दरमियान होते हैं। और इसमें क्या होता है कि मूड जो है एलिवेट होता है, ठीक है, एलिवेशन ऑफ मूड होता है, एलिवेशन ऑफ मूड, ठीक है। इसके अलावा क्या होता है कि feeling of excitement, feeling of excitement, और साथ साथ क्या होता है कि सम ओवर एक्टिविटी होती है, ओवर एक्टिविटी, और साथ में क्या होता है कि डिफ़िकल्टी इन स्लीपिंग, ठीक है, डिफ़िकल्टी इन स्लीपिंग। तो ये जो फोर पॉइंट्स हैं ये किस वजह में हो रहे होते हैं, पोस्ट नेटल पिंक्स में हो रहे होते हैं। और इसका जो टाइम ड्यूरेशन है वो क्या है, ट्वेंटी फोर आवर्स से लेकर फोर्टी एट आवर्स के दरमियान तक, ठीक है। और सेकंड हमारे पास क्या है, पोस्ट नेटल ब्लूज़ हैं, ठीक है, पोस्ट नेटल ब्लूज़ ये किस में, और इसका जो टाइम पीरियड है फर्स्ट टू वीक्स में, ठीक है, after delivery, first two weeks after delivery, delivery के बाद जो पहले दो हफ्ते होते हैं उसमें क्या होता है कि पोस्ट नेटल ब्लूज़ वगैरह का जो चांस है वो ज़्यादा होता है। तो इसमें पेशेंट्स को क्या फील होता है, इसमें फटीग होती है, ठीक है, फटीग है। इसके अलावा शॉर्ट टेम्पर होता है, छोटी छोटी बात पे गुस्सा आना लग जाता है, ठीक है, short temper, difficulty in sleeping, नींद में आने में, नींद में भी प्रॉब्लम होती है, ठीक है। और क्या है कि मूड जो है बहुत ज़्यादा डिप्रेस होता है, डिप्रेस्ड मूड। इसके अलावा क्या है कि पैनिक अटैक्स वगैरह आते हैं पेशेंट को, पैनिक अटैक्स हैं, लो सेल्फ इस्टीम, ठीक है, लो सेल्फ इस्टीम, और thoughts of self harm means के सुसाइडल के जो थॉट्स हैं उसमें आने लग जाती हैं, सुसाइड के जो थॉट्स। इसके अलावा क्या है कि changes in affect, changes in affect, affect में उनके चेंजेस आने, मतलब कि जो हमारे पास फर्स्ट टू वीक्स में जो चेंजेस आ रही होती हैं उसे हम कहते हैं पोस्टनेटल ब्लूज़ हैं। और उसमें पेशेंट जो है इसमें बेसिकली शॉर्ट टेम्पर हो जाता है, difficulty in sleeping, mood depress हो जाता है, अटैक्स, पैनिक अटैक्स आते हैं, ठीक है। और जो फर्स्ट ट्वेंटी फोर से फोर्टी एट आवर्स के दरमियान जो पीरियड होता है वो उसमें एलिवेशन होती है मूड की, एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा होती है, ओवर एक्टिविटी वगैरह होती है, ठीक है। इस तरह आप लोगों ने इसमें डिफरेंस रखना है। अब हम बात कर लेते हैं postpartum non psychotic depressive illness की, ठीक है, नॉन साइकोटिक डिप्रेसिव इलनेस ये बेसिकली क्या होती है और उसमें क्या होता है, जो डिप्रेशन किस वजह से हो रहा था, हाइपोथायराइडिज्म की वजह से हो रहा था, और वो किस वजह से हो रहा था कि जब पोस्टपार्टम थायराइडाइटिस होता है, ठीक है, पोस्टपार्टम थायराइडाइटिस, तो उसकी वजह से क्या होता है कि हाइपोथायराइडिज्म होती है, हाइपोथायराइडिज्म, ठीक है, उसकी वजह से क्या हो रहा है, डिप्रेशन हो रहा होता है। तो ये डिप्रेशन जो है बेसिकली ये टेन परसेंट से लेके fifteen percent of the women में होता है, ठीक है, टेन से फिफ्टीन परसेंट वुमेन में डिप्रेशन, ये नॉन साइकोटिक डिप्रेसिव इलनेस होती है, और उनमें से भी जो सेवन परसेंट है वो माइल्ड होते हैं, ठीक है, माइल्ड मेजर डिप्रेसिव इलनेस, और जो three to five percent patients हैं उनमें सीवियर होते हैं, ठीक है, सीवियर मेजर डिप्रेसिव इलनेस, ठीक है, मेजर डिप्रेसिव इलनेस। और इसके ट्रीटमेंट के लिए क्या है कि थ्री टू सिक्स मंथ में ही पेशेंट जो है खुद ही स्पॉन्टेनियसली रिकवर कर जाते हैं। कितने टाइम में? थ्री टू सिक्स मंथ में विदाउट ट्रीटमेंट भी रिकवर कर जाते हैं, रिकवर कर जाते हैं थ्री टू सिक्स मंथ में, ठीक है। और कुछ पेशेंट जो है वन इन टेन, दस में से एक पेशेंट जो है <clears throat> वो वन ईयर तक इसमें डिप्रेसिव इलनेस का शिकार रहता है, ठीक है। वन इन टेन, दस में से एक, एक जो पेशेंट होगा उसे एक साल तक डिप्रेसिव इलनेस रहेगी, ठीक है। इसके लिए इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि जब हम स्क्रीनिंग कर रहे होते हैं, स्क्रीनिंग बेसिकली हम बुकिंग विजिट पे भी करते हैं और पोस्ट नेटल पीरियड में भी हम स्क्रीनिंग करते हैं। उसमें हमने क्वेश्चन क्या पूछने होते हैं स्क्रीनिंग के दौरान, तो उसमें हमने पूछना होता है पेशेंट्स के कि उसको जो पिछला मंथ था, पास्ट मंथ था, उसमें कोई उसे डिप्रेसिव या फिर होपलेसनेस तो नहीं फील हुई, ठीक है, डिप्रेशन या फिर होपलेसनेस, ठीक है, इसके बारे में पूछ लेना है, ठीक है। इसके अलावा पूछना है कि उसे मतलब पिछले मंथ में उसे किसी काम में करने में मतलब दिलचस्पी ना हो, मतलब खुशी ना मिलती हो कुछ भी काम करने में, ठीक है। उसमें क्या है कि lack of interest, lack of interest या फिर प्लेजर, ये हमने पूछ लेना है उससे, ये क्वेश्चन कर लेना है, ये स्क्रीनिंग के क्वेश्चन है, ठीक है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं सिम्टम्स क्या होंगे severe post natal depressive disorders के, ठीक है। सिम्टम्स की बात कर लेते हैं, डिप्रेसिव इलनेस के सिम्टम्स क्या क्या होंगे। इसमें पेशेंट को क्या है कि अर्ली मॉर्निंग वेकनिंग हो जाएगी, मतलब उसकी आंख खुल जाएगी अर्ली मॉर्निंग, ठीक है, अर्ली मॉर्निंग वेकनिंग। और क्या है कि डायर्नल मूड वेरिएशन होती है, मीन्स के वर्स हो जाती हैं मॉर्निंग में, उसके जो मूड हैं वो डिस्टर्ब हो जाते हैं, वर्स हो जाते हैं इन वर्स इन मॉर्निंग, सुबह के टाइम मूड ज़्यादा उसके ख़राब हो जाते हैं, ठीक है। अर्ली मॉर्निंग वेकनिंग वेकनिंग होती है और मूड जो है वो वर्स हो जाते हैं इन मॉर्निंग में, ठीक है। इसके अलावा क्या है कि उसे भूख भी बहुत कम लगती है, पुअर एपिटाइट, पुअर एपिटाइट, ठीक है। इसके अलावा क्या है कि lack of interest, lack of enjoyment वगैरह, लो एनर्जी, ठीक है, सब कुछ कम हो जाएगा, लो एनर्जी हो जाएगी, लैक ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है। इसके अलावा क्या है कि एंग्जाइटी हो जाएगी, thoughts of self harm, thoughts of self harm, खुद को नुकसान करने के उसके अंदर थॉट्स आएंगे, ठीक है। या फिर thoughts of harm to the baby, ठीक है, thoughts of harm to baby, means के बेबी को नुकसान पहुंचाने के भी थॉट्स में आते रहते हैं। तो ये यहाँ पर सिम्टम होते हैं डिप्रेसिव इलनेस के, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं adverse sequelae of postnatal depressive illness. अगर हम इसे ट्रीट नहीं करेंगे तो उसके एडवर्स इफेक्ट्स क्या होंगे, ठीक है। एडवर्स इफेक्ट्स जो हैं बेसिकली हमने उन्हें दो में डिवाइड कर देते हैं एडवर्स इफेक्ट्स की, ठीक है। उसमें हम बात कर लेते हैं पहले इमीडिएट चेंजेस में क्या आ जाएंगे, इमीडिएट एडवर्स इफेक्ट क्या आएंगे। इमीडिएट में क्या है कि उसमें फिजिकल मॉर्बिडिटी आ जाएगी, फिजिकल फिजिकल मॉर्बिडिटी, ठीक है। फिजिकल मॉर्बिडिटी के साथ क्या है, प्रोलॉन्ग्ड साइकेट्रिक मॉर्बिडिटी, ठीक है, prolonged psychiatric prolonged psychiatric morbidity, ठीक है। इसके अलावा क्या है कि सुसाइडल या फिर इन्फेंटिसाइड की फीलिंग आएंगी, सुसाइडल या फिर इन्फेंटिसाइड फीलिंग, ठीक है, इन्फेंटिसाइड थॉट्स आ जाएंगे उसमें, ठीक है। इसके अलावा क्या है कि जो इमोशनल डेवलपमेंट ऑफ इन्फेंट है वो भी डिस्टर्ब हो जाएगी, disrupted emotional development of infant, emotional जो डेवलपमेंट है इन्फेंट की वो भी क्या है, डिस्टर्ब हो जाएगी। तो ये क्या है चेंजेस हैं, इन ये इमीडिएट इसके इफेक्ट्स हैं, एडवर्स इफेक्ट्स हैं। अगर हम बात करें लेटर इफेक्ट्स की तो उसमें क्या होगा कि कोग्निटिव इफेक्ट होंगे चाइल्ड में, ठीक है, सोशल या फिर कोग्निटिव इफेक्ट, सोशल या फिर क्या है कोग्निटिव इफेक्ट्स होंगे, कोग्निटिव इफेक्ट्स होंगे चाइल्ड में। इसके अलावा क्या है कि मैरिटल ब्रेकडाउन हो सकता है, उनका जो रिलेशन है हस्बैंड वाइफ का या वो भी ख़राब हो सकता है, या फिर घरेलू हालात भी ख़राब हो सकते हैं, ठीक है। साइकेट्रिक मोर्बिडिटी हो सकती है चाइल्ड में, ठीक है, साइकेट्रिक मोर्बिडिटी इन चाइल्ड। इसके अलावा क्या है, मेंटल हेल्थ जो की जो प्रॉब्लम्स हैं वो, वो फ्यूचर में बच्चे को हो सकते हैं, ठीक है, फ्यूचर मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स ये दोनों को हो सकती हैं, माँ को भी हो सकती हैं और बच्चे को भी हो सकती हैं, ठीक है। तो ये थे हमारे पास एडवर्स इफेक्ट्स। तो अब हम बात करते हैं रिस्क फैक्टर की, पोस्ट नेटल डिप्रेसिव इलनेस के रिस्क फैक्टर क्या क्या हो सकते हैं, रिस्क फैक्टर्स। तो वो बेसिकली हमारे पास क्या है, अगर कोई भी पेशेंट आता है उसमें पास्ट हिस्ट्री है साइकेट्रिक इलनेस की, पास्ट हिस्ट्री किसकी है, साइकेट्रिक इलनेस की, ठीक है। या फिर क्या है कि डिप्रेशन है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी के दरमियान उसे क्या था, डिप्रेशन था, डिप्रेशन की हिस्ट्री है, ठीक है। इसके अलावा क्या है कि सोशल आइसोलेशन हो सकती है या फिर डेप्रिविएशन, सोशल आइसोलेशन, ठीक है। इसके अलावा क्या है कि सीवियर पोस्ट नेटल ब्लूज़ हो सकते हैं, सीवियर पोस्ट नेटल ब्लूज़ वगैरह। तो ये सारे इसके क्या है कि रिस्क फैक्टर हैं। ये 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 रिस्क फैक्टर हैं, मतलब कि अगर किसी पेशेंट में ये हिस्ट्री में ये पॉइंट्स मिल रहे हैं तो इसका मतलब है कि उसमें डिप्रेसिव इलनेस के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा हैं, ठीक है। तो ये थी हमारे पास रिस्क फैक्टर। ये हमारे पास था major illness, postpartum, non psychotic depressive illness, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं, थोड़ी सी हमारा टॉपिक रह गया है, क्या है, पुअरपेरल साइकोसिस है, पुअरपेरल साइकोसिस, ठीक है। ये क्या होता है, प्यूरपेरल साइकोसिस, ठीक है। ये बेसिकली क्या है कि एक सीवियर डिसऑर्डर है, ठीक है, ये वेरी सीवियर डिसऑर्डर है। जो डिप्रेसिव इलनेस थी वो हमने कहा है कि इतना ज़्यादा सीवियर नहीं था, वो खुद से भी रिकवर हो जाता है, थ्री टू सिक्स मंथ लगते हैं और टेन में से एक बंदा जो है वो एक साल में रिकवर करता है। लेकिन ये क्या है कि वेरी सीवियर डिसऑर्डर है, ठीक है। और ये इसकी रेशो क्या है कि one in five hundred women में या फिर वन इन थाउजेंड वुमेन में, ठीक है, थाउजेंड वुमेन में होता है। लेकिन इसका जो टाइम पीरियड है कि यह फोर वीक से पहले पहले होते हैं। प्यूरपेरल साइकोसिस जो है फोर वीक से बिफोर फोर वीक्स। लेकिन जब हमने डिप्रेसिव इलनेस की बात की थी उसमें उसमें हमने कहा था कि ये सिक्स वीक के अराउंड होता है, तो जो फोर वीक से पहले होगा उसमें चांसेस क्या है कि वो प्यूरपेरल साइकोसिस की पेशेंट हो सकती है, ठीक है। और जो डिप्रेसिव इलनेस थी वो ग्रेजुअल उसका ऑनसेट होता है, ठीक है, बट इसका जो ऑनसेट है वो एब्रप्ट है, एब्रप्ट ऑनसेट है किसका, प्यूरपेरल साइकोसिस का, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं रिस्क फैक्टर की पोस्टपार्टम साइकोसिस की, ठीक है। रिस्क फैक्टर कौन कौन से हो सकते हैं, रिस्क फैक्टर क्या है इसमें प्यूरपेरल साइकोसिस में। तो इसमें क्या है कि प्रीवियस हिस्ट्री है प्यूरपेरल साइकोसिस की, तो डेफिनेटली मतलब रिकरेंस का चांस तो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। प्रीवियस हिस्ट्री है किसकी, प्यूरपेरल, प्यूरपेरल साइकोसिस, ठीक है, साइकोसिस की, ठीक है। इसके अलावा क्या है कि non postpartum depressive illness, means के नॉन पोस्टपार्टम मीन्स कि उसे जो डिप्रेसिव इलनेस हुई थी वो पोस्टपार्टम पीरियड में नहीं हुई थी, किसी भी पीरियड में हुई थी, ठीक है, डिप्रेसिव इलनेस। इसके अलावा क्या है कि फैमिली हिस्ट्री हो, उसका फर्स्ट रिलेशन या फिर सेकंड डिग्री रिलेटिव्स में हो, उसमें बाइपोलर डिसऑर्डर्स हो या फिर क्या है अफेक्टिव साइकोसिस वगैरह हो, मीन्स कि ये क्या फैमिली हिस्ट्री। तो ये सारे क्या हैं, रिस्क फैक्टर हैं प्यूरपेरल साइकोसिस के लिए। अब हम बात कर लेते हैं सिम्टम्स क्या हैं प्यूरपेरल साइकोसिस के लिए। सिम्टम्स, सिम्टम्स में क्या है कि इसमें रेस्टलेसनेस फील होगी पेशेंट को, बेसुकूनी सी, ठीक है, इंसोम्निया हो जाएगा, नींद नहीं आएगी, ठीक है, कन्फ्यूजन स्टेट में रहेगा, कन्फ्यूजन में, सस्पिशन में या फिर फेयर में, ठीक है, हेलुसिनेशंस होंगी पेशेंट को, हेलुसिनेशंस होंगे, ठीक है, failure to eat and drink, खाने और पीने दोनों में मुश्किल हो जाएगी, ठीक है, failure to eat and drink, ठीक है, और थॉट्स ऑफ सेल्फ हार्म आएंगे, ठीक है, थॉट्स ऑफ सेल्फ हार्म। इसके अलावा क्या है कि डिप्रेसिव सिम्टम्स भी आएंगे, जैसे गिल्ट वगैरह होगा और क्या होपलेसनेस फील होगी, ठीक है, गिल्ट या फिर होपलेसनेस, ठीक है, ये सारे सिम्टम हो जाएंगे किसके, प्यूरपेरल साइकोसिस के। तो नेक्स्ट हमारे पास स्टेप क्या है कि इसकी मैनेजमेंट, मैनेज हम इसे कैसे करेंगे। मैनेजमेंट, मैनेजमेंट के लिए क्या है कि इसे हमने लाजमी जो है इसे एडमिट कर लेना है, साइकेट्रिक्स के पास भेजना है और हमने साइकेट्रिक यूनिट में पेशेंट को एडमिट करना है। लेकिन इससे बेहतर क्या है कि अगर हमें मदर एंड बेबी यूनिट मिल जाता है तो हमने उसमें एडमिट कर देना है, mother and baby unit, means के मदर भी उधर ही रहे और बेबी भी, ताकि उनके दरमियान जो फ्यूचर बॉन्डिंग है वो स्ट्रॉन्ग रहे, ठीक है।
या फिर क्या है साइकेट्रिक यूनिट में उनको एडमिट कर लेंगे, ठीक है। और ट्रीटमेंट इसमें क्या करेंगे, एक्यूट, इसमें हम एक्यूट फार्माकोथेरेपी करेंगे न्यूरोलेप्टिक ड्रग्स के साथ, ठीक है, न्यूरोलेप्टिक ड्रग्स देंगे, ठीक है। उनमें कौन कौन सी ड्रग्स आ जाती हैं, हेलो पेरिडोल है, ठीक है, हेलो पेरिडोल, और क्या है, क्लोरप्रोमाजीन है, क्लोरप्रोमाजीन, ठीक है, ये ड्रग्स हैं। इसके अलावा क्या है कि अगर मेनिया है उसको ट्रीट करने के लिए हम लिथियम कार्बोनेट देंगे, ठीक है। मेनिया को ट्रीटमेंट करने के लिए हम क्या देंगे, लिथियम कार्बोनेट, लिथियम कार्बोनेट देंगे। इसके अलावा क्या है कि इलेक्ट्रो कन्वल्सिव थेरेपी करेंगे, पार्टिकुलरली डिप्रेसिव साइकोसिस के लिए क्या करेंगे, इलेक्ट्रो कन्वल्सिव थेरेपी देंगे, ठीक है, कन्वल्सिव थेरेपी। और क्या है कि एंटी डिप्रेसेंट्स भी देंगे साथ में, ठीक है, एंटी डिप्रेसेंट। लेकिन याद रहे कि जो एंटी डिप्रेसेंट का एक्शन है वो three to ten to fourteen days लग जाते हैं उसको इफेक्टिव होने में, ठीक है, टेन टू फोर्टीन डेज़। ये हमारे पास इसका ट्रीटमेंट है। और ये जो ट्रीटमेंट है इसको रिकवरी में, ये जो प्यूरपेरल साइकोसिस है इसकी रिकवरी में कितना टाइम लगता है, फोर टू सिक्स वीक लगते हैं, ठीक है। रिकवरी का पीरियड क्या है, फोर टू सिक्स वीक में क्या है रिकवरी होती है। जब हमने एंटी डिप्रेसेंट स्टार्ट करनी है तो वो हमने सिक्स मंथ के लिए स्टार्ट दे, देते रहना है, ठीक है, सिक्स मंथ तक वो हम कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। और जिसका रिस्क ऑफ रिकरेंस है वो क्या है कि वन इन टू है, वन इन टू, दो में से एक पेशेंट को क्या है कि रिकरेंस का चांस ज़्यादा है, ठीक है। तो ये थी हमारे पास मैनेजमेंट है प्यूरपेरल साइकोसिस की, ठीक है। और जो हमारे पास डिप्रेसिव इलनेस थी उसके डिप्रे उसमें मैनेजमेंट में कितना खास नहीं था, उसमें बस सोशल फैक्टर्स की रेमेडी थी, नॉन डायरेक्टिव काउंसलिंग वगैरह, फिजियो साइकोथेरेपी वगैरह, ठीक है। और डायरेक्ट थेरेपी उसमें बहुत कम दी जाती है, लेकिन जो प्यूरपेरल साइकोसिस वगैरह है इसमें क्या है कि ड्रग थेरेपी लाजमी दी जाती है, क्योंकि ये एक सीवियर डिसऑर्डर है, तो इसलिए इसको जल्दी से ट्रीट करना चाहिए और इसे साइकेट्रिक यूनिट में एडमिट करना चाहिए। तो हमारा ये जो साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स का टॉपिक जो है वो कंप्लीट हो गया है। कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you so much.